नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको Ration Card से जुड़ी हुई बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं, जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी भी है। दोस्तों, Ration Card के अंदर महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं और ये बदलाव बहुत ही ज़रूरी हैं और इन बदलावों से आपको काफ़ी फ़ायदा भी होने वाला है। दोस्तों, Ration Card जैसे कि भारत में एक बहुत ही महत्वपूर्ण दस्तावेज है और हर किसी का Ration Card यहाँ बना होता है, यानी कि कहें कि गरीब लोगों के लिए एक खास तौर पर एक किसी सौगात से कम नहीं है। सभी लोग इस Ration Card को बनवाने के लिए जद्दोजहद में लगे होते हैं, क्योंकि Ration Card से क्या होता है, गरीब परिवारों को सब्सिडी मिलती है, सस्ता अनाज मिलता है और इसके साथ साथ कई जगह पर ज़रूरी दस्तावेज के रूप में इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं अपने Ration Card का। तो Ration Card के अंदर जो है सरकार ने दो महत्वपूर्ण बदलाव किए हैं, जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और उन्हें जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो प्लीज़ इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। तो पहला बदलाव क्या है? पहले बदलाव में मान लीजिए आपका कहीं ट्रांसफ़र हो जाता है या आप कहीं शिफ्ट हो रहे हैं, यानी कि दिल्ली से मुंबई, मुंबई से कलकत्ता या कहीं भी अगर आप शिफ्ट हो रहे हैं, तो उस कंडीशन में अब आपको अपने Ration Card को बदलवाने की ज़रूरत नहीं है। अगर पहले आपका कहीं ट्रांसफ़र हो जाता था या आप कहीं किसी जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट होते थे, तो आपको अपने Ration Card में भी एड्रेस वगैरह सब चेंज कराना होता था, सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने होते थे और पूरी तरह से अपने Ration Card में भी शिफ्ट का उसमें दिखाना होता था, अपने Ration Card को भी शिफ्ट करना होता था एक तरह से। लेकिन अब आपको अपना Ration Card शिफ्ट नहीं करना, ना ही उसके अंदर कोई चेंजेस करने। अब आपके Ration Card का एक यूनिक नंबर जो होगा वो हर जगह वैलिड होगा, यानी कि आपका मान लीजिए कहीं ट्रांसफ़र हो गया या आप कहीं चेंज भी कर रहे हैं, तो वही नंबर जब आप किसी जगह पर जाएंगे, उस नंबर को अपने राशन ऑफिस में दिखाएंगे, तो वहाँ पर आपको अपने Ration Card के लाभ मिलने शुरू हो जाएंगे बिना किसी दिक्कत या परेशानी के। तो अब आपको अपने Ration Card का जो एड्रेस या उसको कहीं चेंज नहीं करना, एक ही Ration Card आपका पूरा भारत में मान्य होगा। दूसरा क्या होगा, आपके फिंगरप्रिंट्स अब लेकर राशन दिया जाएगा। दोस्तों, Ration Card के सिलसिले में बहुत ही धांधली होती थी, यानी कि जो भी लाभार्थी थे उनकी ये शिकायत होती थी कि Ration Card से उनको पर्याप्त राशन नहीं मिल पा रहा है, या बीच में कई दलाल होते थे जो राशन जो माफिया होता था Ration Card के माध्यम से वो जो राशन की खपत होती थी वो उपभोक्ताओं तक नहीं पहुंच पाती थी, ज़रूरतमंद लोगों तक नहीं पहुंच पाती थी और राशन के मामले में कई शिकायतें सरकार को मिलती रहती थी। तो इसीलिए सरकार ने क्या किया, अब बायोमेट्रिक के आधार पर राशन देने का निर्णय लिया है। दोस्तों, अभी ये साउथ इंडिया में एक दो स्टेट के अंदर चालू हो गया है, धीरे धीरे इसे पूरे भारत में भी लागू किया जाना है। दोस्तों, फिंगरप्रिंट जैसे कि आधार कार्ड बनवाते वक्त आपके फिंगरप्रिंट्स लिए गए थे, उसी तरह अब राशन जब आप लेने जाएंगे तो आपके भी बायोमेट्रिक एक मशीन जो होती है उसके ऊपर आपके फिंगरप्रिंट्स लिए जाएंगे और उसके बाद ही आपको Ration Card से राशन दिया जाएगा। मान लीजिए आप नहीं जी जा पाएंगे तो आपके पूरे परिवार में से कोई भी सदस्य जाकर अपने फिंगरप्रिंट्स लगाकर वहाँ पर राशन ले सकता है, यानी कि आपके पूरे फैमिली के फिंगरप्रिंट्स वहाँ पर स्टोर किए जाएंगे और आपके परिवार में से कोई भी जाकर आपके Ration Card से राशन ले पाएगा।
लेकिन उसके लिए आपको फिंगरप्रिंट्स देने ज़रूरी होंगे। इससे क्या होगा, कोई दूसरा व्यक्ति आपके राशन का, आपके हिस्से का राशन नहीं ले पाएगा और उसकी पूरी जो ज़रूरत होगी वो आप ही के लिए होगी और आपका जो राशन आपके लिए आएगा वो सिर्फ आपको ही मिलेगा। तो दोस्तों ये धांधली जो बीच में होती थी इसको रोकने के लिए सरकार ने महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं और ये दो महत्वपूर्ण चेंजेस किए हैं Ration Card के अंदर, जो ये जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देना चाहता था। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।